So what is up guys, you watching tech Khushal, मेरा नाम है खुशाल नागपाल। गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं best 5G smartphone under thirty thousand. Thirty thousand भाई एक ऐसा क्राइटेरिया माना जाता है जो ना बिल्कुल ही मिड रेंजर होता है, ना बिल्कुल ही मतलब ज़्यादा होता है कि ये मतलब थर्टी थाउजेंड रहता है इस रेंज का। तो गाइस आजकल तो फाइव जी का ज़माना आ चुका है भाई, फाइव जी फ़ोन बहुत सारे निकल रहे हैं और अच्छी प्राइसिंग्स पे भी निकल और काफ़ी अच्छे चिपसेट के साथ भी निकल रहे हैं। सो गाइस मैं बस ये कहूँ बिना टाइम वेस्ट करते अपनी वीडियो स्टार्ट और देखते हैं कौन से है बढ़िया से बढ़िया फाइव जी फ़ोन पर। जो मैं पहले बताऊंगा वो नंबर फाइव होगा, five four three two one ऐसे करके बनाएंगे, इसलिए पूरी वीडियो एंड तक देखना अगर अपने नंबर वन तक जानना है कौन सा फ़ोन है। सो गाइस बढ़ते हैं अपने पांचवें smartphone की तरफ। तो गाइस पांचवें smartphone को मैं आपको बताने से पहले कुछ बता देता हूँ, मैंने कुछ फ़ोन इंक्लूड नहीं करे हैं जो काफ़ी अच्छे प्राइस टैग के अंदर मतलब थर्टी थाउजेंड के प्राइस के अंदर ही अवेलेबल थे, जैसे कि वन प्लस नोट हो गया। वन प्लस नोट का हमने क्विक और फुल मतलब इंप्रेशन अनबॉक्सिंग वगैरह कर नहीं देखा तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हो, वरना मैं इधर डाल दूंगा। और इसके साथ साथ मैं बता देता हूँ, जब वीवो वी ट्वेंटी प्रो था तो काफ़ी सारे थे थर्टी थाउजेंड के अराउंड अच्छे फ़ोन्स थे, पर नोट को भी आप कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि नोट के अंदर एक एडवांटेज है कि उसके अंदर ट्वेल्व जी बी रैम और two fifty six G storage मिल जाता है। तो इस ये तो बात रही कुछ पुराने फ़ोन की। अब बात करते हैं पाँचवें नंबर पे हमारी कैटेगरी के अंदर कौन सा फ़ोन आता है। तो गाइस अगर मैं आपको पाँचवें के नंबर पे बताऊँ तो, तो मेरे हिसाब से आएगा L G Wing. L G Wing guys आपको नहीं पता, एक फ़ोन था जो एरोप्लेन की शेप लेता था जिसमें डुअल डिस्प्ले थी। मतलब गाइस वो था एट्टी थाउजेंड का फ़ोन था, मतलब एट्टी से सेवेंटी टू एट्टी थाउजेंड का फ़ोन था वो। और गाइस वो मतलब जब से एल जी का एक न्यूज़ आई थी कि भाई एल जी कंपनी बंद हो रही है, एल जी कंपनी बैकआउट हो रही है, तो सीधा प्राइस कट के थर्टी थाउजेंड, ऐसे ही इन्होंने लास्ट टाइम भी करा था, एक एल जी डुअल स्क्रीन करके था, उसको भी इन्होंने थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का कर दिया था। और आप LG Wing को कर दिया भाई, LG Wing को आप ज़रूर कंसीडर कर सकते हो क्योंकि LG Wing के अंदर आपको एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage देखने को मिल जाती है। और उसके साथ साथ Snapdragon seven sixty five G, Parle G के भाई सेवन सिक्सटी फाइव जी देखने को मिल जाएगा। हाँ अगर आपको डुअल डिस्प्ले नहीं चाहिए तो आप इसके मतलब कंपेयर मतलब मुकाबले में आप वन प्लस नोट भी कंसीडर कर सकते हो क्योंकि इसमें भी सेम स्पेसिफिकेशन आती है। इसका नाम आपको थर्टी टू मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा और सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप बैक में मिल जाता है और दोनों ही ओलेड डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है। इसकी प्राइस थर्टी थाउजेंड रख दिया, बहुत बढ़िया प्राइस कट है, आप इसको ज़रूर कंसीडर कर सकते हो। अब गाइस बढ़ते हैं हम चौथे नंबर की तरफ। अगर मैं फोर्थ नंबर पे बात करूँ तो एक है रियलमी का एक्स सेवन प्रो आता है मेरी लिस्ट में, क्योंकि भाई realme X seven Pro काफ़ी अच्छा फ़ोन निकल के आया था क्योंकि उसमें मतलब डायमेंसिटी थाउजेंड प्लस कोई प्रोसेसर था, मतलब काफ़ी अच्छा प्रोसेसर था, MediaTek Dimensity thousand plus processor था। फ़ोन काफ़ी अच्छा, उसमें मतलब सुपर एमोलेड के साथ आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और एट जी बी रैम और one twenty eight G B, ये तो बेस क्राइटेरिया है, ये तो सब में आपको देखने को मिलेगा एक एक में छोड़ के, जो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और थर्टी टू मेगा पिक्सल का इसमें भी आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाएगा और बैक साइड में सोनी का सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का कोड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा। इसके साथ four thousand five hundred milli ampere की बैटरी है, मतलब फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड के हिसाब से ना ठीक है, क्योंकि ये जो फ़ोन होते हैं ना ये प्रोसेसर्स के हिसाब से जो इनकी बैटरी होती है एनहेंस हो जाती है, इसलिए। और उसके साथ वैसे भी आपको सिक्सटी फाइव वोल्ट का चार्जिंग का वायर्ड का सपोर्ट मिल रहा है। सो गाइस ये फ़ोन मैं लिस्ट में चौथे नंबर पे था। आप बताओ आप इसको कहाँ रखना चाहोगे, और इसके प्राइस है twenty eight thousand, twenty seven triple nine. तो गाइस ये तो हो गए कुछ दो पुराने फ़ोन, लेकिन लेटेस्ट ही फ़ोन, मतलब पुराने भी नहीं कह सकते, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के ही थे और कुछ तो ट्वेंटी के एंड में था। पर गाइस अब हम अगर तीसरे नंबर पे आते तो गाइस ये तो अभी लॉन्च हुआ है, मतलब हाल ही दस दिन भी पूरे नहीं हुए होंगे। मैं बात कर रहा हूँ ViVO V twenty one five G. अब ViVO V twenty one five G guys बहुत अच्छा प्रोसेसर उसके अंदर आ रहा है, मीडिया टेक का ही एट हंड्रेड यू प्रोसेसर आ रहा है, फाइव जी प्रोसेसर है, काफ़ी अच्छी वो कैपेबिलिटी रखता है। ये twenty nine thousand nine hundred ninety का आ रहा है। गाइस देखो वीवो की जो वी सीरीज़ होती है ना वो जानी जाती है अपने कैमरा के लिए, तो इसके अंदर गाइस आपको सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाएगा with optical image stabilization O S के अंदर बैक साइड में। लेकिन इसके अंदर गाइस मतलब आप बिलीव नहीं करोगे कि फ्रंट साइड के अंदर भी 44 मेगापिक्सल का ओ एस कैमरा देखने को मिल जाता है, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन, मतलब ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के बारे में अगर आपको बताऊं तो एक गिम्बल सिस्टम हो गया, या मतलब आपकी वीडियो को स्टेबल रखेगा, जैसे शेकन मूव होता है उसको नॉर्मल करते हैं। उसके अंदर स्पॉट लाइट सेल्फी का भी ऑप्शन मिलता है, मतलब गाइस आप सेल्फी ले लो और इधर जो है दो फ्लैश लाइट्स एलईडी आएंगी, ये नहीं पता कंपनी ने कहाँ छुपा रखी, लेकिन बहुत बढ़िया उन्होंने स्पॉट लाइट को करा हुआ है गाइस। लेकिन सबसे मेन पॉइंट ये बहुत स्लिमेस्ट फाइव जी फ़ोन है, मतलब seven point three nine M M के ऊपर बेस्ड है गाइस, इसलिए हमारे नंबर पे तीन है, क्योंकि इसका प्रोसेसर थोड़ा रियलमी से मतलब थोड़ा हल्का सा कम कह सकते हैं, पर बाकी जो होता है वो सॉफ्टवेयर के हिसाब से बहुत बढ़िया है, इसलिए और लेटेस्ट भी लॉन्च हुआ है तो उस पर आपको लेटेस्ट अपडेट मिलेंगे, इसलिए मैंने इसको नंबर थ्री पे रखा है। अगर मैं नंबर टू और नंबर वन की बात बताऊँ तो गाइस ये दोनों बिल्कुल ही सेम है और काफ़ी अच्छे और काफ़ी भाई तगड़े स्पेक्स के साथ इस प्राइस पॉइंट के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं। और गाइस अगर एक बात बात बोलूँ, वो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना कि इन दोनों में फर्स्ट और सेकंड कौन आना चाहिए। तो गाइस मैं पहले बात करता हूँ दोनों फ़ोन के, आपको पहले नाम बता देता हूँ, वो है Mi 11X और iQOO 7 5G। तो भाई ये दोनों फ़ोन है जो आते हैं, Mi 11X का जो बेस वेरिएंट है वो आता है आपका थर्टी थाउजेंड का, और जो मतलब हायर वेरिएंट है एट वन ट्वेंटी एट वाला वो आपको देखने को मिलेगा thirty one thirty two thousand का। और जो आई क्यू सेवन है वो गाइज वैसे भी थर्टी टू थाउजेंड का है, पर वो आजकल ऑफर ऑफर क्योंकि नया फ़ोन लॉन्च हुआ है तो ट्वेंटी एट थाउजेंड का तो इंट्रोडक्टरी प्राइस था, अभी बढ़ जाएगा थोड़े कैशबैक वैशबैक लगा के थर्टी वन थर्टी के अराउंड पड़ जाएगा फ़ोन। तो गाइज अभी तो काफ़ी अच्छा है। अब गाइज अगर आप गेमिंग के उससे देखो तो मैं पहले बात करना चाहूँगा आई क्यू सेवन की। आई क्यू सेवन की मैं इसलिए बात करना चाहूँगा क्योंकि भाई आई क्यू सेवन और दोनों में ही सेम प्रोसेसर और बहुत अच्छा फाइव जी प्रोसेसर लगा हुआ है, जो अभी रिसेंट एट सीरीज़ का प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी।
ओके, इसमें अगर मैं बात करूँ तो सारे गेमिंग के आपको बड़े अच्छे इसके अंदर फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट हो गई और थ्री हंड्रेड हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेट आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी बात है। पर इसका मेन फीचर था डुअल मास्टर करके था, डुअल चिप इसके अंदर लगे हुए कि इंटेलिजेंट डिस्प्ले चिप भी इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, जो स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी के साथ डिस्प्ले की आ, मतलब चिप लगाई हुई है, जो आपकी जो मतलब गेमिंग के समय ना आपकी टच रेट और वगैरह को स्मूथ करती है। और गाइज़ ये तो भाई इसका जो बेस वेरिएंट है वो आपको थर्टी टू थाउजेंड का मिल जाता है, मतलब थोड़ा तो प्राइस वाइज तो कम हो जाएगा, वो एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage. लेकिन इसका एक हायर वेरिएंट है जो कुछ ज़्यादा ही हायर है, जो थर्टी सिक्स थाउजेंड का पड़ जाता है, वो है ट्वेल्व जी बी रैम और two fifty six G B storage. तो इस अगर मैं गेमिंग के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखूँ तो गाइज़ ये बहुत बढ़िया पैकेज है आई आई क्यू सेवन, जिसमें ना फोर्टी एट मेगा पिक्सल का आपको O S camera back side में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा है मेरे हिसाब से। गाइज़ मैं इसको भी नंबर टू पे रखूँगा और मैं जाऊँगा पहले मी इलेवन एक्स पे, जो मैं नंबर वन पे रखूँगा। सो गाइज़ अब मैं नंबर वन की बात करूँ तो नंबर वन पे मैं मैंने मी इलेवन एक्स इसलिए लगा क्योंकि भाई मी इलेवन एक्स में ना कुछ आई क्यू से ज़्यादा ना आई क्यू से ज़्यादा थोड़े अच्छे फीचर्स आ रहे हैं, लेकिन दोनों में प्रोसेसर सेम है। इसमें भी आपको पावरफुल स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, लेकिन क्योंकि इसका थोड़ा प्राइस भी आपको सस्ता मिलता है और भाई ऑलमोस्ट सेम है और काफ़ी और इस पर भी थोड़ी इंप्रूव चीज़ें जैसे कि इसमें भी आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का refresh rate with E four AMOLED display देखने को मिल जाएगी, तो one of the best AMOLED display मानी जाती है। और आई क्यू सेवन के अंदर थ्री हंड्रेड हर्ट्ज़ का वो था सैम्पलिंग रेट, इसके अंदर थ्री हंड्रेड सिक्सटी हर्ट्ज़ का, जो मतलब भाई हालांकि तो हम टू फोर्टी हर्ट्ज़ को भी बहुत ज़्यादा मानते हैं मतलब नॉर्मल में, लेकिन अब थ्री हंड्रेड सिक्सटी हर्ट्ज़ तो भाई अलग ही लेवल पे पहुँच चुके हैं। और इसमें एक बहुत बढ़िया बात है, इसमें आई पी फिफ्टी थ्री की रेटिंग दी है, मतलब भाई पानी में डालो तीस मिनट तक रखो, पानी की फ़ोटोज़ वोटोज़ खींचो, स्प्लैश वगैरह, पानी से उसको ज़्यादा वो नहीं मिलेगा। और गाइस इसके अंदर थर्टीन हंड्रेड निट्स की ब्राइटनेस है, मतलब गाइस काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस आपको अगर सनलाइट में लेके जाओगे तो काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस आपको देखने को मिल जाएगी। इसमें भी दो वेरिएंट आते हैं, बस इसमें मेरे को एक छोटा सा डिसअपॉइंटमेंट लगा कि सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B storage है और बेस वेरिएंट वो थर्टी थाउजेंड का है, पर सिक्स जी बी रैम के हिसाब से ठीक है क्योंकि बाकी जो स्पेसिफिकेशन है वो बहुत ज़्यादा तगड़ी लेके आ रहा है। इसमें फोर्टी एट मेगा पिक्सल का आपको क्वाड कैमरा सेटअप भी देखने को मिल रहा है। और गाइस इसके अंदर एक और हायर वेरिएंट आता है, वो eight G B RAM one twenty eight G B, वो है आपका थर्टी टू थाउजेंड का। सो गाइज़ यही था आज की वीडियो के लिए, मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में। और गाइज़ आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी और आपके हिसाब से क्या ऑर्डर होना चाहिए था, कौन सा फ़ोन पहले आना चाहिए था। और इसके साथ साथ मैं एक बता रहा था, जो भी मैं फ़ोन आपको बता रहा हूँ उसके लिंक सारे आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर मिलेंगे। तो गाइज़ थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।